Hello friends, Rankers Adda YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे CISF head constable के रिटन एग्जाम के लिए जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसका क्लास नंबर फोर है फ्रेंड्स, तीन क्लास ऑलरेडी हो चुका है। तो अभी तक आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो से आपको लाभ ये होगा कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो दो हज़ार उन्नीस में सिलेबस दिया गया है CISF head constable का जीके के लिए, उस सारे टॉपिक का क्वेश्चन इसमें एक ही वीडियो में दिया जाएगा और डेली ये चलता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इससे रिलेटेड और भी मैं वीडियो लाऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के अपना वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, आपके लिए हेल्पफुल होता है तो, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो से लाभ मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, कल के वीडियो के लास्ट में हमें क्वेश्चन दिए थे आपको और बोले थे कि आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर दीजिएगा, और बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही आंसर दिया था, तो बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोग भी अपना आंसर ज़रूर दें वीडियो के लास्ट में, क्योंकि एक किसी न किसी हेड कांस्टेबल एग्जाम में पूछा गया है, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अपना अपना आंसर ज़रूर दें। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर एंथ्रासाइट। ठीक है, उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला है एंथ्रासाइट। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखते हैं आज का वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आर्द्रता का मापन किससे किया जा सकता है? ठीक है, आर्द्रता का मापन किससे किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए है हाइड्रोमीटर, ऑप्शन बी है हाइग्रोमीटर, ऑप्शन सी पायरोमीटर और ऑप्शन डी लैक्टोमीटर। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है इसका हाइग्रोमीटर हो जाएगा। आर्द्रता का मापन हाइग्रोमीटर से किया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन होता है हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर में। एक होता है रिलेटिव डेंसिटी, सापेक्षिक घनत्व, ठीक है, तो उसको हम मापते हैं हाइड्रोमीटर से। यहाँ पर देख लीजिए ड और वहाँ पर डेंसिटी मतलब कि घनत्व, तो इसे आप याद रखिएगा आसानी से। हाइड्रोमीटर मतलब कि घन, सापेक्षिक घनत्व मतलब कि रिलेटिव डेंसिटी, और हाइग्रोमीटर यहाँ पर ग्रो, ग्रो मतलब कि आर्द्रता। ठीक, आर्द्रता का मापन आप हाइग्रोमीटर से कहते हैं। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स ये अब की बार बीपीएससी में भी पूछा गया था, तो ठीक है, इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसको भी, और ये भी दोनों स्केल हैं, तो इसको आप देख लीजिएगा। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आर्द्रता का मापन आपको हाइग्रोमीटर से किया जा सकता है। ठीक है, तो देखते हैं next question. Question number second है फ्रेंड्स, लिफ्ट में, क्वेश्चन नंबर सेकंड है फ्रेंड्स, लिफ्ट में मनुष्य का प्रत्यक्ष वजन, वजन होगा यहाँ पर वजन वास्तविक वजन से कम कब रहता है? ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं चार, इसमें से कौन होगा? तो यहाँ पर two number, C number option देखिए फ्रेंड्स, मनुष्य का प्रत्यक्ष वजन वास्तविक वजन से जब लिफ्ट तेजी से नीचे जा रही हो तब कम रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब देखते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन, और थर्ड नंबर क्वेश्चन है आपका, एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल होगा? ठीक है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, लकड़ी के भार के बराबर। एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर लकड़ी के भार के बराबर उत्प्लावन बल लगता है। सो इसका राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा फ्रेंड्स। ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपका, हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तब वह यह बनता है। हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तब वह यह बनता है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, धनात्मक हीलियम आयन, धनात्मक हीलियम आयन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियड को क्या कहते हैं? समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियड को क्या कहते हैं? यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर समस्थानिक हो जाएगा, आइसोटोप्स। इंग्लिश में इसको आइसोटोप्स कहते हैं और हिंदी में समस्थानिक। समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियड को समस्थानिक कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, विटामिन डी की कमी से होने वाले रोग रिकेटस में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? जो विटामिन डी के कमी से रिकेटस होता है फ्रेंड्स, उसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है? ऑप्शन आपको दिया गया है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अस्थि, मतलब कि बोन, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर विटामिन डी की कमी से जो रिकेटस होता है वो अस्थि को प्रभावित करता है, मतलब कि बोन को, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, छिली हुई सब्जियों सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? दम जो हम लोग सब्जी फ्रेंड्स काटने के बाद धोते हैं तो उसमें से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो इसका right answer option number B हो जाएगा, विटामिन सी। जब छिली हुई सब्जियों को धोते हैं हम लोग फ्रेंड्स तो विटामिन सी उसमें से निकल जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? यहाँ पर ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कलिंग युद्ध, जो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था फ्रेंड्स, ये डेट भी याद रखिएगा, ठीक है। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था कलिंग का युद्ध, और ये आपको तेरहवें शिलालेख में मिलता है इसका वर्णन कलिंग युद्ध का, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
और क्वेश्चन नंबर नाइन है फ्रेंड्स, उन्नीसवीं शताब्दी में सबसे पहले शुरू किया जाने वाला सुधार आंदोलन निम्नलिखित में से कौन था? ये ऑप्शन दिए गए हैं चार आपको, इसमें जो राइट आंसर होगा ब्रह्मा समाज होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। तो इसको याद रखिएगा, आपको डायरेक्ट पूछ लेता है डेट भी, और इस ब्रह्मा समाज के संस्थापक कौन थे ये भी पूछ लिया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको याद रखिएगा, ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में किया गया था। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और क्वेश्चन नंबर दस है आपका, उन्नीस सौ साठ में अंग्रेजों द्वारा कैद कर लिए जाने पर बाल गंगाधर तिलक को भेजा गया था। और ये ऑप्शन जो आपको दिए गए हैं, इसमें जो राइट आंसर होगा इसमें हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी मांडले। उन्नीस सौ साठ में अंग्रेजों द्वारा कैद किए जाने के बाद बाल गंगाधर तिलक को मांडले भेज दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, और क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? ये जो आपको वर्ड दिए गए हैं यहाँ पर ऑप्शन में चार गो, इसमें से कौन सा वर्ड आपको प्रस्तावना में यूज नहीं किया गया था? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा समाजवादी। याद कर लीजिएगा, इसको बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये कि संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर सी समाजवादी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है आपका, सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? आपको ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है जवारीय वन। ठीक है, इसको आ, आप याद रखिएगा, सुंदरी वृक्ष वृक्ष एक विशेष प्रकार का वनस्पति है जो कि जवारीय वन का है। ठीक है, तो इसका right answer option number A हो जाएगा। तो देख लेते हैं अब तेरह नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तेरह है आपका, शब्द अहस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के किस रूप के साथ संबंधित है? शब्द अहस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के किस रूप के साथ संबंधित है? आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका राइट आंसर जो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको हो जाएगा ए नंबर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। आप याद रखिएगा, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप एग्जाम दे रहे होंगे तो आपको पता होगा कि अभी इकोनॉमिक्स का वैल्यू कितना ज़्यादा है और कितना ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, नवीनतम पुस्तक कुरुक्षेत्र टू कारगिल, यहाँ पर जो दिया गया है नवीनतम पुस्तक कुरुक्षेत्र टू, टू कारगिल किसने लिखी है? ठीक है, तो यहाँ पर जो आपको ऑप्शन में है तो इसमें राइट आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर है कुलदीप सिंह। यह पुस्तक कुलदीप सिंह के द्वारा लिखा गया है कुरुक्षेत्र टू कारगिल। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जब उत्पादन की औसत लागत घटी है तब उत्पादन का की सीमांत लागत क्या होगी इसमें से जो आपको ऑप्शन दिया गया है? तो यहाँ पर जो आपको राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, औसत लागत से कम होती है। औसत लागत से कम होती है। जब उत्पादन की औसत लागत घटती है, यहाँ पर घटती है, तब उत्पादन की सीमांत लागत औसत लागत से कम होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था और आपके लिए क्वेश्चन है, भारत में, भारत ने वन, भारत में, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है दिल्ली, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है देहरादून, ऑप्शन डी है लखनऊ। तो आप इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दीजिएगा फ्रेंड्स, और उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। और इस क्वेश्चन का हम आंसर कल के वीडियो में देंगे, तो कल का वीडियो देखना ना भूलें। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि और भी लोगों को इस वीडियो से लाभ मिल सके। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।